नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहधी महत्तोपुन और शदी को लेकर के आईए आज हम सभी जानते हैं कुल्थी के बारे में कुल्थी का सबसे बड़ा फायदा होता है श्टोन में जिहां कई लोगों को अ बोजन द्वारा ग्रहन किये हुए केल्शियम को पचा नहीं पाता है और किड्नी भी शरीर की गंदगी की सफाई करते समय इसको साफ रखने में औसक्षम हो जाती है और यहीं से ये हमारे मुत्राशय को भी प्रभावित करती है तो आए हम जानते हैं कि इससे मुक्ती पान मसलन गुर्दे में दर्द, मुत्र में जलन या मुत्र का अधिक या कम आना इत्यादी इन सभी समस्याओं में से एक समस्या है जिसके पीडितों की संख्या लगातार बढ़ रही है वह है किड्नी में पथरी अएरुएद्व घरेलू चिकित्सा में किड्नी की पथरी में फायदे मंद माना गया है गुणों की दृष्टी से कुल्थी पत्री एवं शरकरा नाशक है वात एवं कफ का शमन करती है और शरीर में उसका संचय रोकती है कुल्थी में पत्री का भेदन तथा मुत्रल दोनों गुण होने से यह पत्री बनने की प्रकृती और पुन्रावरिती रोकती है इसके अतिरिक्त यह यकृत एवं प्लीहा के दोश में लावदायक है मुटापा भी दूर होता है 250 ग्राम कुल्थी कंकर पत्थर निकाल कर साफ कर लें रात में 3 लिटर पानी में भिंगो दें सवेरे भिंगी हुई कुल्थी उसी पानी सहीत धीमी आग पर 4 घंटे पकाएं जब एक लिटर पानी रह जाए जो काले चनों के सूप की तरह होता है तब उसे नीचे उतार लें फिर 30 ग्राम से 50 ग्राम पाचन शक्ति के अनुसार देशी घी का उसमें छोंक लगाईए छोंक में थोड़ा सा सेंधा नमक, काली मिर्च, जीरा, हल्दी डाल सकते हैं आप पथरी नाशक और शदी तैयार हो जाएगी इस प्रकार से आपकी आप दिन में कम से कम एक बार दो पहर के भोजन के स्थान पर यह सारा सूप पीजिए 250 ग्राम पानी आवश्य पीजिए यह ध्यान रखिए एक दूस अपताह में गुर्दे तथा मुत्तराशे की पथरी गलकर बिना ओपरेशन के बाहर आ जाती है लगातार सेवन करते रहना रहत देता है यदि भोजन के बिना कोई व्यक्ति रहना सके तो सूप के साथ एक आध रोटी लेने में कोई हानी नहीं है गुर्दे में सूजन की स्थिती में जितना पानी पी सके पीने से दस दिन में गुर्दे का प्रदाह ठीक हो जाता है यह कमरदर्द की भी राम बान दवा है यह दाल मज्जा यानि के हड्डियों के अंदर की चिकनाई बढ़ाने वाली है अब जानते हैं कि कीन चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए पालक, टमाटर, बैंगन, चावल, उरद, लेसदार पदार्थ, सुखे मेवे, चौकलेट, चाय, मद्यपान, मानसाहार, इत्यादी मुत्र को रोकना नहीं चाहिए लगातार एक घंटे से अधिक एक आसन पर नहीं बैठना चाहिए कुल्थी के साथ साथ कुल्थी का पानी भी बेहदलाफकारी होता है कुल्थी का पानी विद्वत लेने से गुर्दे और मुत्राशे की पथरी निकल जाती है और नहीं पथरी बनना भी रुख जाता है किसी साथ सुखे मुलायम कपड़े से कुल्थी के दानों को साथ कर ले किसी पॉलिथीन की थैली में डाल कर किसी टीन में या काँच के बरतन में सुरक्षित रख ले अब हम जानते हैं कुल्थी का पानी बनाने की विधि क्या होगी किसी काँच के गिलास में 250 ग्राम पानी में 20 ग्राम कुल्थी डाल कर ढख कर रात भर भींगो दीजिए सुबह इस पानी को अच्छी तरह मिला करके खाली पेट पी लीजिए फिर उतना ही नया पानी उसी कुल्थी के ग्लास में और डाल दीजिए जिसे दो पहर में पी लें आप दो पहर में कुल्थी का पानी पीने के बाद पुनह उतना ही नया पानी शाम को पीने के लिए आप डाल दीजिए इस प्रकार रात में भिंगोई गई कुल्थी का पाने अगले दिन तीन बार सुबह, दो पहर, शाम, पीने के बाद उन कुल्थी के दानों को फेक दीजिए और अगले दिन यहीं प्रक्रिया अपना ये महीने भर इस तरह पानी पीने से गुर्दे और मुतराशे की पत्री धीरे धीरे गल कर निकल जाती है इसके साथ साथ इसके कुछ एक सहायक उपचार भी होते हैं जिनको भी अपनाना चाहिए कुल्थी के पानी के साथ हिमाले ड्रग कंपनी की सिश्टून की दो गोलिया दिन में 2-3 बार प्रती दिन लेने से शिघर लाव होता है कुछ समय तक नियमित सेवन करने से पत्थरी टूट टूट कर बाहर निकल जाती है यह मुत्र मार्ग में पत्थरी मुत्र में क्रिश् मुत्र में जलन इत्यादी को खत्म कर देती है तो ये और शदी दोस्तों आप सभी के लिए बेहद ही लाफकारी और शदी है अगर आप इसका सही ढंग से इस्तिमाल करते हैं तो ये आपकी पथरी को टुकडे टुकडे करके बाहर निकाल देती है ऐसी ही नई और शदी लेकर के अगली करी में हम आप सभी से जुड़ेंगे तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार